हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel Ak educational squad में स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं फिर आपके लिए लेकर आ गया हूं most important thirty question physical education से, ठीक है। और उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन आपको पसंद आएंगे और आपकी परीक्षा में बेहद हेल्प करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। और आज के क्वेश्चन हमेशा की हमेशा की तरह वन लाइनर है, वन लाइनर ही रहेंगे। और आज मैं इस वीडियो में ज़्यादा मतलब इसकी व्याख्या नहीं करूंगा क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से क्वेश्चन आपको कराए हुए हैं। तो सीधा सीधा देखते हैं और रिवाइज के तौर पे इसको पढ़ते हैं, ठीक है। वही दस बारह मिनट का वीडियो रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं क्या है हमारा पहला क्वेश्चन। हड्डी टूट जाए पर त्वचा पर कोई असर ना पड़े, किस प्रकार का फ्रैक्चर होता है, ठीक है। कहने का मतलब यही है कि हड्डी टूट जाती है लेकिन त्वचा पर उसका कोई असर नहीं पड़ता है, तो ऐसा जो फ्रैक्चर होता है वो वो कौन सा फ्रैक्चर कहलाता है? तो इस प्रकार का जो फ्रैक्चर रहेगा ये सामान्य फ्रैक्चर या फिर बंद फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं। जैसे आपकी मान लो हाथ है, ठीक है, बाई चांस मान लो टूट जाता है, हालांकि खुदा ना करे आपका टूटे, लेकिन बाई चांस मान लो किसी का हाथ या पैर टूट जाता है, लेकिन वहाँ पे त्वचा पे त्वचा पे ना तो कट लगे, ना ना ही कटे, ना ही फटे, ना ही कोई सुराख हो, ठीक है, त्वचा ठीक रहे लेकिन हड्डी टूट जाए अंदर की, तो ऐसी कंडीशन में जो फ्रैक्चर कहलाएगा वो सामान्य फ्रैक्चर या बंद फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। लेकिन उसमें सूजन जरूर आएगी, लेकिन उस पर ना तो कट लगेगा, ना फटेगा, ना ही वो उसमें कोई सुराख होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर दो, हड्डी टूट कर बाहर निकल आए, ठीक है, हड्डी टूट कर बाहर निकल जाती है, सॉरी रिपीट कर देता हूँ, हड्डी टूटकर बाहर निकल आए किस प्रकार का फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब है कि हड्डी टूट टूटती है, ठीक है, और त्वचा से बाहर निकल आती है, तो ऐसी कंडीशन में कौन सा फ्रैक्चर कहलाता है? तो ऐसी कंडीशन में खुला फ्रैक्चर या कंपाउंड फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। एक बार रिपीट कर देता हूँ, हड्डी टूटकर बाहर, यानी बाहर का मतलब त्वचा से, ठीक है, हड्डी टूट जाती है और वो हड्डी टूटकर त्वचा से बाहर निकल आती है, स्किन जो हमारी होती है स्किन को फाड़ कर बाहर निकल आती है, तो ऐसी कंडीशन में जो फ्रैक्चर होगा वो कौन सा फ्रैक्चर कहलाता है? तो इस कंडीशन में खुला फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? खुला फ्रैक्चर या कंपाउंड फ्रैक्चर कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, त्वचा की रगड़ किस प्रकार की चोट होती है? तो त्वचा में जो रगड़न होती है, रगड़ जाता है या त्वचा हमारी छिल गया, जैसे मान लो आप क्रिकेट देख रहे हैं, यदि खिलाड़ी डाइव मारता है उसकी त्वचा कहीं छिल जाती है, तो इस चोट को उसमें रगड़ आ जाती है, तो इस तरीके की चोट को क्या कहते हैं? एब्रेजन, ठीक है। त्वचा की चोट को क्या कहते हैं? एब्रेजन कहते हैं, जो कि रगड़ होती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चार, त्वचा में सुराग होना किस प्रकार की चोट होती है, ठीक है। तो इसको कहते हैं पंचर चोट, ठीक है। क्या कहते हैं? पंचर चोट कहते हैं, जब त्वचा में हमारी सुराख हो जाता है।
होल हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, हड्डी का टूट कर अंदर धंस जाना क्या कहलाता है? हड्डी टूट जाती है और वो मतलब क्या होती है, अंदर धंस जाती है, तो धंसी धंसी हुई हड्डी को क्या कहते हैं? यानी कहने का मतलब यही है, क्या हड्डी का टूट कर अंदर धंस जाना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है डिप्रेस्ड फ्रैक्चर, ठीक है। क्या डिप्रेस्ड फ्रैक्चर कहलाता है। अगला देखते हैं, अस्थि भंग होने का सामान्य अंग होता है, तो अस्थि भंग होने का जो सामान्य अंग है वो कौन सा है? कलाई होती है, ठीक है। कलाई में सामान्यतः क्या होता है, अस्थि भंग होने की संभावना सर्वाधिक बनी रहती है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सात, मसल की चोट लगने के पश्चात कितने समय बाद व्यायाम किया जा सकता है या किया जाना चाहिए? ठीक है, जो हमारी मांसपेशियां होती हैं तो मांसपेशियों की जो चोट लगती है तो मांसपेशी चोट लगने के कितने घंटे बाद व्यायाम करना मतलब कर सकते हैं या किया जाना चाहिए? तो ये लगभग 48 घंटे, ठीक है, 48 घंटे बाद हम पुनः व्यायाम, हल्के फुल्के व्यायाम कर सकते हैं, ठीक है। कोई बहुत ज़्यादा सीरियस चोट ना लगी हो, हल्की फुल्की मांसपेशी चोट हो तो उस उस कंडीशन में हम 48 घंटे बाद पुनः व्यायाम कर सकते हैं, क्योंकि मांसपेशियां जो है वो रिकवर हो जाती हैं तब तक, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, हड्डी का टूटना किस अवधि, हड्डी का टूटना किस अवधि की चोट है? ठीक है, तो ये हो जाती है जैसे हड्डी है, हड्डी टूट जाएगी तो ये कोई जैसे मांसपेशी हो गई तो 48 घंटे में लगभग रिकवर कर देती है। और बहुत सारी चीज़ें हैं, या कोई हल्की फुल्की बुखार आ गया, जुकाम आ गया, या ऐसी कंडीशन में जो बीमारियां होती हैं या कोई चोट लगती है नॉर्मल सी, वो दो चार दस दिन में ठीक हो जाती है, ठीक है। लेकिन जो हड्डी टूट जाएगी तो मतलब दीर्घकालीन लॉन्ग टर्म में वो चली जाएगी, तो इसलिए क्वेश्चन आ जाता है कि हड्डी का टूटना किस अवधि की चोट मानी जाती है, तो ये दीर्घकालीन मतलब लंबे समय के लिए चोट होती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, कूल डाउन या लिम्बरिंग डाउन कब किया जाना चाहिए? तो ये कूल डाउन जो होता है, या कूल डाउन कहिए या लिम्बरिंग डाउन कहिए या कूलिंग डाउन कहिए, तो ये कूल डाउन कब किया जाता है? तो ये खेल के पश्चात किया जाता है, ठीक है। किस लिए किया जाता है? जो हमारी मांसपेशी होती हैं उनको थोड़ा रिलैक्स मिलता है, थकान भी कम हो जाती है और नींद भी अच्छी आती है और ब्लड सर्कुलेशन वगैरह भी ठीक से काम करता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, कूल डाउन करने से शरीर मतलब खिलाड़ी को जो होता है सुकून मिलता है, आराम मिलता है, ठीक है। तो इसलिए कूल डाउन किया जाता है और कब, खेल या प्रतियोगिता के बाद में किया जाता है, ठीक है। जबकि जो वार्म अप होता है वो खेल से कुछ समय पहले किया जाता है शरीर को गर्म करने के लिए। अगला देखते हैं क्या है, निष्क्रिय वार्म अप क्या होता है, ठीक है। निष्क्रिय वार्म अप क्या होता है, देखो सक्रिय वार्म अप क्या होता है। सक्रिय वार्म अप होता है जब हम हल्के फुल्के व्यायाम करते हैं प्रतियोगिता से पहले, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम सक्रिय व्यायाम कहते हैं। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, निष्क्रिय व्यायाम क्या होता है।
तो निष्क्रिय व्यायाम में क्या होता है कि मतलब बात यह है दवाइयों का सेवन करता है, ठीक है। जो खिलाड़ी होता है या प्रतियोगी होता है वो क्या करता है, दवाइयों के माध्यम से शरीर को उत्तेजित करता है ताकि वो खेल में बढ़िया प्रदर्शन कर सके, ठीक है। दवाइयों का सेवन करेगा या फिर मतलब संसाधनों का उपयोग करके क्या करता है, वार्म अप करता है, ठीक है। दवाइयों का सेवन करे या फिर वो मतलब संसाधनों का जो उपयोग करके व्यायाम करता है खेल से पहले, तो उसको क्या बोलते हैं, निष्क्रिय व्यायाम बोलते हैं, ठीक है। लेकिन जब सक्रिय व्यायाम की बात आती है तो क्या होता है, सक्रिय व्यायाम में प्रतियोगिता से पहले हल्के फुल्के व्यायाम करके शरीर को गर्म करना, मांसपेशियों को खेल के अनुरूप बनाना, और उससे क्या होता है, ब्लड सर्कुलेशन भी वार्म अप करने से ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा हो जाता है, मतलब एक सामान्य गति से मतलब ब्लड सर्कुलेशन होता है और जो मांसपेशियां होती हैं वो भी खेल के अनुरूप हो जाती हैं। तो और तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, सक्रिय व्यायाम बोलते हैं, ठीक है। और जब निष्क्रिय व्यायाम की बात आती है तो क्या होता है, इसमें दवाइयों का और संसाधनों का प्रयोग करके जो हम खेल के शरीर को खेल के अनुरूप बनाते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है, निष्क्रिय व्यायाम कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो हड्डियों का जो अध्ययन होता है ये क्या कहलाता है, ऑस्टियोलॉजी कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर बारह, मांसपेशियों में कितने प्रकार के फाइबर्स पाए जाते हैं। तो मांसपेशियों में जो फाइबर पाए जाते हैं वो दो प्रकार के पाए जाते हैं मुख्यतः, ठीक है, दो ही प्रकार के पाए जाते हैं। कौन कौन से, लाल व सफ़ेद पाए जाते हैं, ठीक है। मांसपेशियों में कितने प्रकार के फाइबर, दो, ठीक है, कौन कौन से, लाल व सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। और मांसपेशियां हमारे शरीर में कितनी होती हैं तो ये आपने हमें कमेंट में बता देना है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, वह पेशी क्या कहलाती है जो हमारी इच्छा अनुसार कार्य करती हैं। तो ये जो भी मांसपेशियां हमारी इच्छा अनुसार कार्य करती हैं वो क्या कहलाती हैं, ऐच्छिक मांसपेशियां कहलाती हैं, ठीक है। जैसे हाथ हाथ की मांसपेशियां हो गई या पैर की हो गई इत्यादि, ये सभी क्या होती हैं, ऐच्छिक मांसपेशियां होती हैं जिनको हम अपनी इच्छा अनुसार हिला डुला या कार्य करा सकते हैं, ठीक है। और जो हृदय की पेशी होती हैं वो हृदय यानी जो पेशियां होती हैं वो क्या होती हैं, अनैच्छिक होती हैं, हमारी इच्छा अनुसार नहीं नहीं कार्य करेंगी वो, मतलब अपनी इच्छा अनुसार कार्य करते हैं, हमारी इच्छा अनुसार कार्य नहीं करेंगी, ठीक है। उन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता है, वो स्वतः चलायमान होती हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, चौदह, प्रश्न नंबर चौदह, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो ये मांसपेशियों का जो अध्ययन होता है क्या कहलाता है, मायोलॉजी कहलाता है, ठीक है। हड्डियों का क्या था, ऑस्टियोलॉजी था, और मांसपेशियों का क्या है, मायोलॉजी है, ठीक है। और कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाता है, साइटोलॉजी कहलाता है, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह, कितने डिग्री के कोण पर किसी वस्तु को सबसे तेज फेंका जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये सारे क्वेश्चन परीक्षा में किसी न किसी आए हुए हैं। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कितने डिग्री के कोण पर किसी वस्तु को सबसे तेज और सबसे दूर मतलब फेंका जा सकता है। तो ये होता है पैंतालीस डिग्री का कोण, ठीक है। क्या होता है, पैंतालीस डिग्री या पैंतालीस एंगल के कोण पर जब हम किसी वस्तु को फेंकते हैं तो सबसे तेज और सबसे दूर जाने की संभावना निश्चित ही बनी रहती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह, कार्य के हिसाब से सबसे मजबूत मांसपेशी होती है, तो कार्य के हिसाब से सबसे मजबूत मांसपेशियां होती हैं जो वो कार्डियक मसल होती हैं, यानी हृदय पेशी होती हैं। ठीक है, कार्य के हिसाब से सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी होती है? कार्डियक मसल्स यानी हृदय पेशी होती हैं जो हृदय में होती हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है तेईस जून को। ठीक है, क्या तेईस जून को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। ठीक है, अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर अठारह, विश्व बॉक्सिंग दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है छब्बीस दिसंबर को। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर उन्नीस, लीग टूर्नामेंट को यह भी कहा जाता है। ठीक, क्या कहा जाता है देखते हैं, लीग टूर्नामेंट को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है बर्गर विधि या फिर राउंड रॉबिन टूर्नामेंट या प्रतियोगिता। ठीक है, बर्गर विधि या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहा जाता है किसको? लीग टूर्नामेंट को। ठीक है, लीग टूर्नामेंट को क्या कहते हैं? बर्गर विधि या राउंड रॉबिन प्रतियोगिता भी कहते हैं। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर बीस, कितने प्रकार के टूर्नामेंट होते हैं? तो टूर्नामेंट जो होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। ठीक है, कौन कौन से? Knockout tournament, league tournament, combination combination या संयुक्त टूर्नामेंट, चैलेंज या चुनौतीपूर्ण टूर्नामेंट। ठीक है, कौन कौन से? Knockout tournament, league tournament, combination tournament और चैलेंज टूर्नामेंट। ठीक है, चार प्रकार के टूर्नामेंट होते हैं। अगला देखते हैं क्या है, शिक्षा में खेल प्रणाली लाने का श्रेय किसे जाता है? जो हमारी शिक्षा है, शिक्षा में खेल प्रणाली लाने का श्रेय किसे जाता है? तो ये हैं काल्डवेल कुक। ठीक है, कौन? काल्डवेल कुक हैं। अगला देखते हैं, कौन सा पदार्थ शरीर को सॉरी कौन सा पदार्थ शरीर का संतुलन बनाने में मदद करता है? तो ये होता है इंडोलिम्फ। ठीक है, क्या है? इंडोलिम्फ होता है। ठीक है, अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तेईस, यूरिया का निर्माण शरीर में, यूरिया का निर्माण शरीर के किस अंग में होता है? तो ये होता है यकृत में। ठीक है, जो यूरिया होता है तो हमारे शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो यकृत में होता है। ठीक है, अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चौबीस, एपिलेप्सी रोग का संबंध शरीर के किस अंग से है? ठीक है, एपिलेप्सी जो रोग होता है तो रो, इस रोग का संबंध शरीर के किस अंग से होता है? तो ये होता है तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम से, जिसे हम नाड़ी संस्थान भी कहते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं, किस रोग में अंग, यहाँ पे थोड़ा सु ये गलत में टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। ठीक है, हम क्वेश्चन रिपीट बोल रहे हैं, आप ध्यान से सुन लीजिएगा। किस रोग में अंग सूज कर, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखना चाहिए? सूज। किस किस रोग में अंग सूज यानी मोटे हो जाते हैं। ठीक है, किस रोग में अंग सूज कर मोटे हो जाते हैं, सूजन आ जाती है, कहने का मतलब है। ठीक है, यानी कहने का मतलब यही है कि किस रोग में अंग सूज कर मोटे हो जाते हैं, तो ये होता है फाइलेरिया। ठीक है, क्या होता है? फाइलेरिया होता है। इसमें जो शरीर के अंग होते हैं वो सूज कर मोटे हो जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। और ये रोगों से संबंधित मैंने वीडियो पहले से डाल रखी है, बना रखी है यूट्यूब पे, वहाँ पर जाकर आप प्लेलिस्ट में जाकर भी मतलब वहाँ पर देख सकते हैं इन चीज़ों को। चलिए, मैंने काफ़ी मतलब व्याख्या सहित इनको मतलब डिस्कस किया है वहाँ पे। चलिए अगला देखते हैं क्या हमारा क्वेश्चन 26, धावक ट्रैक में दौड़ते समय, ठीक है, जो ट्रैक होता है, तो मतलब हम रिपीट कर रहे हैं, धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुक जाता है? तो ये झुक जाता है अभिकेंद्रीय बल के कारण, ठीक है। धावक जब ट्रैक, ट्रैक में दौड़ता है उसमें जब मुड़ता है, ठीक है, तो वो मुड़ने, जब मुड़ता है तो वो बाईं तरफ झुक जाता है, क्या कारण है? तो इसका कारण होता है अपकेंद्रीय बल के कारण, ठीक है। और जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है ट्रैक की वो कितनी होती है? 400 मीटर की होती है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, न्यूरॉन की खोज किसने की थी? तो वाल्डेयर ने की थी, ठीक है। न्यूरॉन की खोज किसने की है? वाल्डेयर ने की थी। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर 28, हृदय की सबसे बड़ी परत है, तो ये होती है मायोकार्डियम, ठीक है। मायोकार्डियम जो कि बीच वाली परत होती है हृदय की, हृदय की तीन परतें होती हैं, ठीक है। जो बीच वाली होती है वो सबसे बड़ी होती है इसको, ठीक है। हृदय की सबसे बड़ी परत कौन सी? मायोकार्डियम होती है जो कि बीच में होती है। अगला देखते हैं, बायोमैकेनिक्स के शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे शरीर पर क्या असर पड़ता है, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ एक बार, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बायोमैकेनिक्स के शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे शरीर पर क्या असर पड़ता है? तो इसका जो सही आंसर है क्या है? भार, ठीक है, भार पर असर पड़ता है। अगला देखते हैं, ओलंपिक ध्वज में, ओलंपिक ध्वज के पांच गोल छल्लों में एशिया को किस रंग से दर्शाया गया है, ठीक है। ओलंपिक जो ध्वज होता है उस, उसकी पृष्ठभूमि तो सफ़ेद होती है और जो उसमें छल्ले होते हैं वो पांच होते हैं। पांचों जो, जो छल्ले होते हैं उनका जो मतलब प्रदर्शन होता है क्या होता है कि किसका प्रतीक है, वो विश्व की एकता का प्रतीक होते हैं। और उसमें हर मतलब छल्ले का अलग अलग रंग होता है, जिसमें से पूछा गया आपसे कि एशिया का, तो एशिया का रंग किस कैसा होता है? पीला होता है, ठीक है। एशिया महाद्वीप का रंग कैसा होता है? पीला होता है, जबकि यूरोप का नीला होता है, अफ्रीका का काला होता है, ऑस्ट्रेलिया का हरा होता है और अमेरिका का लाल होता है, ठीक है, याद रखना। तो यहाँ पे एशिया की बात करी गई है, तो एशिया का रंग कैसा होता है? पीला होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ क्वेश्चन और उम्मीद करेंगे क्वेश्चन अच्छा लगे होंगे आपको और शायद आपकी परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी करें। और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए यदि हमारे चैनल पे अभी भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, अपने यार दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में, और कल का जो वीडियो रहेगा वो योगा से रिलेटेड रहेगा और उसमें काफ़ी अंदर तक हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं कल फिर अगले एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।